मुफ्त टैबलेट योजना, टैबलेट मोबाइल देने के लिए 4700 करोड़ रुपए का टेंडर हुआ था पास। नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने पसंदीदा YouTube channel online shikshan पर। तो इस खबर की तरफ चलते हैं। आज के न्यूज़पेपर अमर उजाला की एक खबर है लखनऊ की। तो चलिए देखते हैं क्या प्रोसेस में चला हुआ है टैबलेट और मोबाइल की योजना। टैबलेट और मोबाइल देने के लिए 4700 करोड़ रुपए का टेंडर, तो दिसंबर के पहले सप्ताह में जारी होगा वर्क ऑर्डर। 2500 करोड़ रुपए में खरीदे जाएंगे टैबलेट और 2200 करोड़ रुपए में खरीदे जाएंगे स्मार्टफोन। तो ये जो है छात्रों को मिलने हैं। किन किन छात्रों तक इस योजना का लाभ पहुंचेगा वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, और किस कंपनी का आपको टैबलेट या मोबाइल दिया जाएगा। तो ठीक है गाइज, तो चलिए करते हैं शुरुआत। प्रदेश में युवाओं को मुफ्त टैबलेट और स्मार्टफोन वितरण के लिए 4700 करोड़ रुपए का टेंडर खुला है। प्रदेश में स्नातक व स्नातकोत्तर समेत यानी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या डीएलएड डिप्लोमा, इन सभी के लिए पाठ्यक्रमों में अध्ययनंतरण यानी जो चले हुए हैं कंटिन्यू 68 लाख विद्यार्थियों को इसका वितरण किया जाना है, यानी 68 लाख विद्यार्थियों को इसका लाभ मिलेगा। यूपी डेस्को में सोमवार शाम ऑनलाइन निविदा खोली गई। IT एवं इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के अपर मुख्य सचिव अरविंद कुमार ने बताया कि टैबलेट के लिए विस्टल, सैमसंग और एसर, यानी जो आपका टैबलेट होगा वो विस्टल, सैमसंग या एसर कंपनी में से कोई एक बनाएगी। जैसे बहुराष्ट्रीय कंपनी ने टेंडर दाखिल किया है, वहीं स्मार्टफोन के लिए लावा और सैमसंग ने टेंडर को फिल किया है। बृहस्पतिवार तक सभी फर्मों को की तकनीकी निवेदिता की जाएगी। करने के बाद अर्ह योग्यता फर्मों की वित्तीय निविदा खोली जाएगी, यानी इन कंपनियों को अगर वे एलिजिबल है इस चीज़ को बनाने के लिए तो उनको वित्तीय दे दिया जाएगा, यानी जो बजट है वो दे दिया जाएगा दिसंबर के पहले सप्ताह तक। वित्तीय निवेदन स्थानांतरित कर चुकी गई फर्म को कार्य का आदेश जारी किया जाएगा, यानी दिसंबर के पहले हफ्ते में वित्तीय देकर कार्य का आदेश जारी कर दिया जाएगा। यूपी डेस्को में के एमडी कुमार विनीत का दावा है कि टैबलेट और मोबाइल खरीद के लिए IT क्षेत्र में यह प्रदेश का सबसे बड़ा टेंडर होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। मुफ्त टैबलेट योजना का लाभ किन किन को मिलेगा, चाहे वो ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया हो या पोस्ट ग्रेजुएशन में लिया हो, डिप्लोमा में डीएलएड कर रहे हो या किसी भी कोर्स में आपने अगर एडमिशन लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अपने कॉलेज में जिस छात्रों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है, कॉलेज से संपर्क करिए, फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि लास्ट डेट जल्दी ही आने वाली है।
ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you for watching this video. Take care, bye bye.